How Franklin D. Roosevelt saved America from the Great Depression? The only thing we have to fear is fear itself. आज की कहानी इस मुहावरे के जन्मदाता और USA के 32nd President Franklin D. Roosevelt की है. दोस्तों, आज हम President Roosevelt की उस New Deal की चर्चा करेंगे, जिसने 20-वी शताबदी के Great Depression से अमेरिका को बचाया. Economic Terms में, Depression में दो components होते हैं. पहला, Real GDP में 10% से ज्यादा का Decline, और दूसरा, दो साल यह उससे ज्यादा समय से चला आ रहा Recession. Recession में Economic Activity Reduce होती है. लेकिन यह Depression में जितना serious नहीं होता और सिर्फ कुछ ही महीनों तक चलता है. इसलिए, Depression को अकसर Recession का एक Severe Form भी कहा जाता है. Abnormal Increase in Unemployment Rates, Low Output, Low Productivity, Low Investments, Reduced International Trade, Fluctuating Currencies, Etc. Economic Depression के Features होते हैं. Price Deflation, Financial Crisis, Stock Market Crash और Bank Failures, Depression के Unique Elements होते हैं. जो normally Recession के दोरान नहीं देखे जाते हैं. खैर, Great Depression को Great की परिभाशा इसलिए दी गई क्यूंकि इस लेवल की वैश्विक महामंदी आधुनी के तिहास में पहले कभी नहीं हुई थी. ये Industrialized World में जन्मा एक ऐसा Economic Downturn था, जिसकी Scope और Size के कोई Parallels नहीं हैं. यूं तो ये 1929 में अमेरिका में ओरिजिनेट हुआ, लेकिन धीरे धीरे इसका असर विश्व के हर कोने में महसूस किया गया. इस Economic Depression ने हर अमीर या गरीब देश को अपनी चपेट में ले लिया. लेकिन President Roosevelt ने अमेरिका को इस भयानक त्रासिदी से कैसे बाहर निकाला, ये कहानी बेहद रोचक है. और आज के वीडियो में हम यही समझेंगे. तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं उन कारणों की, जिनकी वजह से The Great Depression का जन्म हुआ. Background and Causes दोस्तों, बीसवी शताबदी के शुरुआती सालों में, दुनिया एक के बाद एक कई challenges का सामना कर रही थी. पहले World War I और फिर Spanish Flu महमारी, जिसने World War I से भी ज्यादा लोगों को मार दिया. दुनिया इनसे उबर ही रही थी, कि कुछ ही सालों बाद, अमेरिका को The Great Depression का भी सामना करना पड़ा. वैसे 1929 के Wall Street Crash को Great Depression का Soul Reason बताया जाता है. लेकिन असल में ये केवल एक triggering event था, और in reality, Great Depression के पीछे और भी कई structural और deep-rooted factors थे. चलिए इन पर एक नज़र डालते हैं. इस दौरान, अमेरिका की GDP 4.7% के rate से बढ़ी और national wealth दुगनी हो गई. Millions of new jobs create हुई और अमेरिका में एक large middle class का जन्म हुआ. टेकनोलोजिकल इनुवेशन के चलते, लोग lavish lifestyle अपनाने लगे. Tech advancements और high demand से, industries और agricultural sector में overproduction भी हुआ. Overproduction के कारण, commodities के prices भी कम हुए. और इसलिए goods की affordability भी बढ़ी. Poor purchasing power वालों के लिए credit schemes थी, ताकि वो आसानी से loans लेकर एशो आराम की जिन्दगी बिता सके. कुल मिलाकर अब लोगों के पास surplus cash था, जिसका फाइदा वहां के stock brokers ने उठाया. उन्होंने लोगों का surplus cash stocks में invest करवाया. Industries की high growth की कारण, stock market तेजी से grow हुआ, और 1923 से 1928 तक वो करीब साढ़े चार गुना बढ़ गया. अब हर American, चाहे वो banking या industrial magnets हों, या फिर cook या drivers, सब बढ़ चड़ कर stock market में invest करने लगे, जहां से उन्हें अच्छे returns मिलने लगे. लेकिन दोस्तों, ये सब जितना simple दिख रहा था, उतना असल में था नहीं. इस समय majority of citizens, high returns के लालच में धड़ाले से अपना सारा पैसा, savings, bonds, gold और बाकी के lifetime investments stock market में जोंगने लगे. कई लोगों ने तो अपने घर बेच कर भी stock markets में invest किया, जिससे लोगों की lifetime savings खत्म होने लगी. उपर से banks और brokers ने इसे support करने के लिए लोगों को easy loans भी दिये, जिससे banks के reserves भी खत्म होते जा रहे थे. साथ में stock market की tremendous growth से financial markets का government policies पर अच्छा खासा influence था, जिसके चलते financial markets पर government control वीक हुआ और ये market पूरी तरह से unregulated हो गई. इस time तक excessive surplus के कारण commodities के prices तो काफी गिर गए थे, पर stock prices companies की actual value से भी ज्यादा हो गए थे. यानि कि stock prices shares की real earning से mismatch होने लगे. अब ये prices economics के fundamentals की वजह से नहीं, बलकि investors के optimism से बढ़ रहे थे. लेकिन क्योंकि धीरे धीरे लोगों की savings खत्म हो रही थी, तो इन industrial commodities को एक time के बाद खरीदने वाला कोई नहीं था. excessive production बट low demand के चलते, industries अपने products low prices पर dump करने लगी. Eventually, इनको भारी नुकसान झेलना पड़ा, जिसका सीधा असर इन industries के share prices पर दिखा. इन्वेस्टर्स की over excitement और false predictions के चलते, March 1929 में इस boom को एक जटका लगा. हलांकि इस mini panic को जल्द ही overcome कर लिया गया. लेकिन इस point से ही share market में लोगों का confidence गिरना शुरू हो गया. इस दौरान, panic में अकसर कुछ लोगों ने अपने shares बेचने भी शुरू कर दी. इन सभी factors के combination से October 1929 में सब ताश के पत्तों की तरह बिखर गया और पूरे financial system में panic की लहर दोड़ गई. वैसे initial growth के बाद stock markets ने September 1929 से ही एक negative trend दिखाना शुरू कर दिया था. लेकिन October 29, 1929 को stock market पूरी तरह crash कर गई. इस दिन को Black Tuesday के नाम से जाना गया. इस दिन billions of dollars पानी की तरह बह गए और न जाने कितने हजारों investors बरबाद हो गए. आपको जानकर हैरानी होगी कि जो stock market कुछ महिनों पहले तक एतिहासिक उचाईया चू रहा था, उस stock market में 1929 से 1932 तक 85 प्रतिशत की गिरावट देखी गई. और eventually इस period के दोरान World GDP में 30 प्रतिशत का डिकलाइन हुआ. Low Demand, High Unemployment दोस्तो, financial system collapse होने के चलते, companies का पैसा ढूब गया और उन्हें अपनी production और workforce को drastically reduce करना पड़ा. नतीजा था Massive Unemployment. उधर, debt-ridden consumers को अपनी spending पर भी full stop लगाना पड़ा. Demand कम होने से और भी ज्यादा businesses collapse हुए और बेरोजगारी अपने चरम पर पहुँच गई. Personal income और tax revenue में भी एक massive slump हुआ. International trade 50% से भी ज्यादा गिर गया और industrial production में 47% की गिरावट देखने को मिली. अमेरिका में labor force का unemployment rate 25% पहुँच गया और लगभग 1,30,000,000 लोगों को अपनी नौकरियों से हाद धोना पड़ा. Ohio, Toledo, Lowell और Massachusetts जैसे states में तो unemployment rate 80-90% तक था. Housing prices 67% तक बढ़ गए, जिसके वजह से लोग बेघर भी हो गए. Crop के prices में 60% decline देखने को मिला, जिसका सबसे बुरा effect poor farmers और agro industry पर हुआ. इतना ही काफी नहीं था कि इसी दोरान अमेरिका के southern plains में American history का सबसे बुरा drought आया, जिसके चलते वहां भुग मरी और भी ज्यादा तेजी से बढ़ी. तदकालीन President H.C. Hoover ने देश को इस crisis से निकालने के लिए कुछ immediate measures adopt किये, जिसके चलते कुछ समय तक recovery signs भी दिखे. लेकिन एक series of bank failures के चलते, ये सभी measures भी मिट्टी में मिल गए. Missteps by the Federal Reserve दोस्तो 1920s के दोरान, banks ने irresponsibly अपने reserves को dangerously low levels पर पहुँचा दिया. Banks और Federal Reserve की low interest rates, early 20s के economic expansion का main कारण थे. पर जब पूरा system crash हुआ, उस समय banks को interest rates कम करने चाहिए थे. पर तब उन्होंने उल्टा उसको pre-cash level से भी दोगुना कर दिया, जिससे further lending और borrowing को रोका जा सके. इसके साथ-साथ, Federal Reserve ने भी इस crisis से जन में deflation को रोकने के लिए कोई active intervention नहीं किया, जिससे पूरा banking sector ही collapse हो गया. US Government के archives बताते हैं कि 1930 से लेकर 1933 तक लगभग 9,000 banks fail हो गए, जिन में से 4000 failures केवल 1933 में हुए, और इन bank failures के कारण depositors के 140 billion dollars के reserves पानी में मिल गए. ये इसी depression का result था, कि inter-war period यानी World War I और World War II के बीच की समय में, अमेरिका ने European countries को और अधिक लोन देने से इंकार कर दिया, और European nations की economy पर इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ा, और इसी वज़े से Germany और Italy में fascists को बढ़ावा मिला, और अंत में इसका result World War II के रूप में दिखा. World War I और World War II के बीच का ये period, widespread hopelessness, despair, poverty और hardships की गाथाओं का दौर था. हम ये भी कह सकते हैं कि ये दौर capitalism के लिए एक death moment बन कर सामने आया. लेकिन यहीं पर American politics के forefront पर Franklin D. Roosevelt की entry हुई. उन्होंने New Deal जैसे Economic Recovery program से American economy को वापस track पर लाया, पर साथ में उन्होंने government और citizens की relationship को भी redefine किया. उनके इनी programs की वजह से ये Great Depression, capitalism के इतिहास में सबसे transformative chapter भी बन कर उबरा. चलिए देखते हैं ये क्यूं और कैसे हुआ. दोस्तों, इस नाजुक दौर की शुरुआत में देश की कमान President Herbert Hoover के हातों में थी. लेकिन इस crisis के प्रती उनका response उनकी conservative political philosophy में जकड़ा हुआ था. वो मानते थे कि government को market में ना के बराबर interference करना चाहिए. क्यूंकि excessive government intervention, capitalism और individualism पर बड़ा खत्रा है. Market capitalism की ideology के प्रती obsession के चलते. Hoover ने US Congress में ऐसे कई bills veto किये, जो struggle जहल रहे Americans को direct relief मोहया कराने के लिए लाए गए थे. अगर ये bills पास हो जाते, तो शायद लोगों को वो सब न जहिलना पड़ता, जो उन्होंने इस disastrous period में जहिला. Hoover ने central government को इस situation को समभालने का complete chance नहीं दिया. इसी के चलते, Hoover लोगों की नजरों में एक ऐसे unpopular figure बने, जिनको लोगों की sufferings का जरा भी खयाल नहीं था. जाहिर था कि public opinion उनके खिलाफ था. इसी महौल में, अमेरिका में 1932 के presidential elections हुए, और कुल six seats के साथ Hoover की यतिहासिक हार हुई. और New York के ततकालीन governor और Democrat party के नेता, Franklin D. Roosevelt, अमेरिका के 32 में president बने. अपनी election rallies के दौरान FDR ने लोगों से एक series of progressive reforms और economic relief program से American economy को बजाने का वाइदा किया था. और यही उनकी जीत का main कारण बना. चलिए अब समझते हैं उनके reforms या new deal को. The New Deal दोस्तों, FDR ने सबसे पहले इस term को अपने nomination के वक्त एक speech में यूज किया. New Deal की philosophy, laser fair यानि absolute free market के opposite government regulated economy के ideas पर बेस था. यह plan conflicting economic interests के बीच एक balance बिल्ड करना चाहता था. Roosevelt कमानना था कि हर citizen को एक comfortable living assure कराना government की responsibility है. और इसलिए उन्होंने government के roles और responsibilities को dramatically expand किया. तो जहाँ 1930s तक America में debates इस question के around घूमती थी कि federal government को economy में intervene करना चाहिए या नहीं, वहीं debate New Deal के बाद इस question के around revolve होने लगी कि intervention किन-किन method से किये जाएं. इस New Deal के अंतरकत 1933 से 1938 तक कई federal government programs लाए गए जिनका मकसद लोगों की sufferings को कम करना, private industry को regulate करना और economy को positive track पर लाना था. इस New Deal को अकसर three odds में sum up किया जाता है, जिसमें पहला आर यानि relief programs for the poor and unemployed, दूसरा आर यानि recovery program यानि government spending और job creation से economy को वापस पटरी पर लाना, और तीसरा आर यानि reform जिसका मकसद regulatory legislations और नए social welfare program से capitalism के basic tenets को reform करना था, जिससे आने वाले समय में इस तरह की crisis को हर हाल में prevent किया जा सके. Historians इस पूरे program को अकसर दो phase या deals में divide करते हैं, जिसमें पहली है first new deal, जो 1933 से 1934 तक implement हुई, और दूसरी second new deal, जो 1935 से 1936 तक implement की गई. आईए उनको समझते हैं. The 100 days दोस्तों, first new deal के majority of legislations, President Roosevelt की presidency के शुरुवाती तीन महीनों में inact किये गए. इनको the 100 days के नाम से जाना गया. इन 100 days में, Roosevelt ने Congress को 15 नए legislations पास करने के लिए insist किया. अपनी presidency के पहले ही दिन, Roosevelt को देश के banking system का collapse face करना पड़ा. इससे जन्मी panic wave को दबाने के लिए, 5th March 1933 को, Roosevelt ने 4-day bank holiday डिकलेर किया, ताकि लोग बैंक से और पैसे विद्रॉन ना कर सके. 9th March को, Congress ने Roosevelt's Emergency Banking Act पास किया, जिसके अंतरगत, insolvent banks को बंद कर दिया गया, और बाकी banks को reorganize किया गया. इसके 3 दिन बाद, यानि 12 March को, President ने लोगों को आश्वासन देते हुए, उनसे उनकी savings वापस bank में deposit करने को कहा. Month end तक लगभग 75% banks reopen हुए, और लोगों ने अपनी बची-खुची savings वापस deposit करनी शुरू की. इन bank legislations की success ने लोगों में विश्वास restore किया. इसी कड़ी में आगे liquor sales के उपर लगा prohibitions crap किया गया, ताकि government spending के लिए revenue generate हो सके. इंडस्ट्रिल activity को बढ़ावा देने के लिए National Recovery Administration का गठन हुआ, जिससे इंडस्ट्रिल trade practices, wages, working hours, child labor और collective bargaining codes को गवर्न करने की authority दी गई. देश के financial hierarchy को regulate करने के लिए Federal Trade Commission को नई powers मिली और Securities and Exchange Commission का भी गठन हुआ. इनका मकसद misleading sales practices और stock manipulations को कम कर, stock market में investors का confidence rebuild करना था. उसी तरह, Federal Deposit Insurance Corporation के तहट, लोगों को भरोसा दिया गया, कि अगर future में banks फिर से collapse हुए, तो उनका पैसा उन्हें Federal Government से मिलेगा. इसके अलावा, Agricultural Adjustment Administration के तुरू, farmers को cash subsidies प्रवाइड कर, staple crops के production को control किया गया. और तो और, एक artificial scarcity भी generate की गई, जिससे उनके market price increase हो सके. इसी कड़ी में, American History के largest government-owned industrial enterprise, यानि Tennessee Valley Authority, TVA का भी निर्मान हुआ. इसके द्वारा, poverty-stricken Tennessee Valley में, power stations का निर्मान किया गया, ताकि लोगों को cheap electricity मिले, और flood control mechanisms implement किये जा सके. अब देखते हैं Second New Deal को. The Second New Deal. दोस्तों, President Roosevelt और उनकी government के best efforts के बावजूद, Great Depression अभी भी continued था, और economy भी unstable थी. उल्टा उनको judiciary से opposition face करना पड़ रहा था. इसी के चलते, 1935 में, Roosevelt ने पहले से ज्यादा aggressive federal reforms imposed की. इन नई legislations को Second New Deal के अंतरगत की ना जाने लगा. Second New Deal का focus, labor force के upliftment और बाकी working groups की financial security की तरफ shift हो गया. Government aid को लोगों तक पहुँचाने और Massive Employment Generation के लिए, Works Progress Administration या WPA और Civilian Conservation Corps या CCC जैसे federal agencies स्थापित की गई. WPA के तहट 50 लाख लोगों को construction jobs मिली. वही CCC के तहट Young Unmarried Men को National Conservation Work Provide किया गया, जिसमें planting trees, building flood barriers, fighting forest fires, maintaining forest roads जैसे काम शामिल थे. उसी तरह Congress ने Wagner Labor Relations Act पास किया, जिसके अंतरगत workers को union formation और bargaining जैसे rights दिये गए. साथ ही साथ, इन trade unions के elections को supervise करने के लिए और workers के साथ किसी भी तरह के unfair treatment को रोकने के लिए एक National Labor Relations Board का भी गठन हुआ. Fair Labor Standards Act के तहट, Congress ने 40-hour work week hourly minimum wage और restricted child labor जैसे measures implement किये. और Social Security Act के तहट, senior citizens के लिए monthly pensions, children और physically और mentally disabled population के लिए government care programs और unemployment insurance जैसे measures अड़ाप्ट किये गए. अब बात करते हैं Roosevelt की New Deal के legacy की. The Legacy of the New Deal वैसे Roosevelt की New Deal ने British Economist John Maynard Keynes की ideology के basis पर welfare state के principles को adopt कर economy को repair करना चाहा. लेकिन critics का मानना है कि New Deal के promises कभी भी पूरी तरह से materialized नहीं हो पाए. इस deal के तहट 8 million Americans को employment provide की गई. लेकिन उसके बावजूद 30s के पूरे दशक में अमेरिका का unemployment rate 14% से नीचे नहीं आ पाया. इसके अलावा इस deal पर racial supremacy और federal hegemony को impose करने के इलजाम भी लगे. और तो और critics का मानना है कि United States की economy तब तक fully recover नहीं हो पाई जब तक उसने Second World War में कदम नहीं रखा. यानि कि New Deal इस crisis को solve करने में कुछ ज्यादा काम्याब नहीं हो पाई. लेकिन इन critics के बावजूद एक बात तोता है कि 1930s में New Deal द्वारा imposed federal regulation of wages, working hours, child labor, collective bargaining rights और social security system की legacy American economy में न सिर्फ आज तक follow हो रही है, बलकि ये उसका एक landmark feature बन गई है.